नमस्कार दोस्तों, आज की जो वीडियो लेकर के मैं आई हूँ वो काफ़ी फ्रूटफुल होने वाली है आपके लिए। तो सबसे पहले जो मैं आपको शो कर रही हूँ वो सिक्स इंच के cake tin में मैंगो वाली बैटर को रेडी किया है मैंने। और यहाँ कढ़ाई में मेरी बेक हो चुकी है नाइन इंच के cake tin में ये है बटर स्कॉच स्पॉन्ज। इसके बाद एक स्पॉन्ज और भी मैंने बनाया है जो फोर इंच के cake tin में मैंने तैयार किया है, जिसकी हाइट थ्री इंच थी और वो स्ट्रॉबेरी फ्लेवर में तैयार हुई है। तो इस तरह से सबसे पहले जब भी आप three step four step cake तैयार करें तो अपनी तैयारियाँ मजबूत रखें ताकि आपको दौड़ना नहीं पड़े। और यहाँ पर स्पॉन्ज के साथ साथ मैंने क्या क्या लिया है वो आपको दिखा रही हूँ। यहाँ वन लीटर whipping cream को मैंने विप करके रखा है और थ्री फ्लेवर में cake बनने जा रही है तो थ्री फ्लेवर वाली क्रश है जो माला कंपनी की है। और इसके बाद जो अगली तैयारी है वो है सोकिंग की। तो यहाँ सोकिंग के लिए मैंने प्लेन वाटर लिया है और कुछ कार्ड की ज़रूरत मुझे पड़ेगी, पैलेट नाइफ़ की ज़रूरत पड़ेगी और एक धारदार मुझे चाहिए दांत वाला चाकू इस तरह से। तो यहाँ आज मैं आपको शो कर रही हूँ, देखिए मेरी बेटी ने सावन की मेहंदी लगा ही दी। तो प्लीज़ मेरे लवली व्यूअर्स कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि मेरी बेटी के द्वारा लगाया गया ये मेहंदी का डिज़ाइन कैसा लगा और मुझे तो काफ़ी पसंद आया। एक्चुअली वो बहुत अच्छा डिज़ाइन लगाती है, पर उसका एग्ज़ाम चल रहा है तो मैंने कहा शॉर्टकट में ही कुछ लगा दो, क्योंकि सावन है तो मेहंदी तो बनता है। और चलिए अब हम अपने cake का डिस्कशन करें। तो यहाँ प्लेन वाटर से सोकिंग कर लेने के बाद मैंने whipping cream को ले लिया है, टॉप वाले हिस्से को पलट के लिया है और क्रश का दो दो चम्मच हम लोग हर लेयर में इस्तेमाल करेंगे, दो से तीन चम्मच। ये टोटली डिपेंड करता है कि आपका ऑर्डर कैसा है, कम मीठा वाला चाहिए या ज़्यादा मीठा। एक्चुअली जब भी बटर स्कॉच की बात आती है तो इसमें बटर स्कॉच चंक्स का भी यूज़ किया जाता है, चिप्स का यूज़ किया जाता है, लेकिन मैं नहीं कर रही हूँ क्योंकि आजकल जो भी ऑर्डर आ रहा है वो कम मीठा वाला आ रहा है और वो डालेंगे तो मीठा ज़्यादा होगा। यहाँ मैं मैजिक कंपनी का कलर यूज़ कर रही हूँ अपने cake को अट्रैक्टिव बनाने के लिए। तो यहाँ सबसे पहला जो लेयर है उसमें येलो कलर का बनाना था, चूँकि आज की जो गुड़िया का बर्थडे है वो येलो कलर का ड्रेस है, तो मुझे उसी इफ़ेक्ट को ध्यान में रखते हुए अपने cake को रेडी करना है। तो मुझे कहा गया था कि जो पहला लेयर होगा वो येलो में होना चाहिए, फिर जो doll का ड्रेस होगा उसे भी मैं येलो में करने वाली हूँ। तो इस तरह से अपनी तैयारियों को बारीकी से अंजाम दे। यहाँ मैंने ये वाला स्क्रैपर लिया है, चूँकि यही डिज़ाइन था जो डिज़ाइन उन्होंने मुझे सेंड किया, एक्चुअली वो मेरा ही बनाया हुआ था, तो उन्हें सेम डिज़ाइन चाहिए था। लेकिन मैंने कहा जब भी मैं कोई cake बनाती हूँ तो थोड़ा बहुत डिफरेंस हो ही जाता है, तो इस तरह से वो रेडी हो गए तो मैंने एक्सेप्ट कर लिया ऑर्डर। और ये ऑर्डर मुझे नौ दिन पहले ही आया था। तो इस तरह से मैं सबसे पहले तो थैंक्स कहना चाहूँगी कि मुझे फ़ेसबुक के माध्यम से जो भी ऑर्डर देवघर एरिया से आ रहा है, मैं अपने सारे कस्टमर को थैंक यू वेरी मच कहना चाहूँगी इस वीडियो के माध्यम से। और ये देखिए, ये जो पहला वाला स्टेप था, ये कुछ 1200 ग्राम का तैयार हो गया है। अब जो दूसरा फ्लेवर है वो है मैंगो फ्लेवर, तो इसे भी हम लोग सेम प्रोसेस से तैयार करेंगे। यानी पहले स्पॉन्ज की थ्री लेयर में कटिंग लगाएंगे, फिर उसमें सोकिंग होगी प्लेन वाटर से। और इसको कलर देने के लिए मैंने रेडिएंट ब्लू का यूज़ किया है, जो मैजिक कंपनी की है। और इस तरह से मेरा दूसरा स्टेप भी तैयार हो गया। ये 500 से ऊपर ही बना है, आप देख सकते हैं। और अब है तीसरे cake की बारी। तो तीसरे cake को भी मैंने इस तरह से कट कर लिया है और इसकी भी थ्री लेयर में मैं ही इस्तेमाल करूँगी। एक्चुअली मैंने इसका फोर लेयर कट किया, जो टॉप वाला हिस्सा था वो थोड़ा डोम था तो मैंने उसे हटा दिया। और जब भी घर में cake बनता है तो बच्चों को चाहिए टैक्स, तो फिर वो टॉप वाला हिस्सा मेरे बच्चों का था, वो मैंने दे दिया। और यहाँ मैं पिंक कलर का यूज़ कर रही हूँ। तो इस तरह से आज की जो ये हमारी थ्री टायर cake है वो थ्री कलर में, थ्री फ्लेवर में तैयार हो गई है। तो इस तरह से बारी बारी से हम क्या करेंगे, अपने तीनों लेयर को सेट होने देंगे फ्रीज में। आप याद रखें कि जब भी आप इस तरह का ऑर्डर लें तो कोशिश करें कि एक दिन पहले से तैयारी कर लें, क्योंकि हम होम बेकर के साथ ढेर सारी मुश्किलें खड़ी हो जाती है। हमें ढेर सारा काम होता है इस cake के अलावे घर का, तो और बिजली भी कभी गुल हो जाती है, कभी कुछ होता है, तो रिस्क ना लें, सेम डे ना ऑर्डर को एक्सेप्ट नहीं करें। एक्चुअली मेरे साथ क्या हुआ था, एक बार मैंने सेम डे को ऑर्डर एक्सेप्ट किया था, वो भी दिन के ढाई बजे मुझे ऑर्डर आया था और मैंने एक्सेप्ट किया और शाम तक दिया, लेकिन गड़बड़ियाँ हो गई थी। इसलिए आई रिक्वेस्ट कि आप same day three tier cake का ऑर्डर ना लें, और अगर ले तो अपने घर की स्थिति को देख ले कि इलेक्ट्रिसिटी है कि नहीं है। एक्चुअली उस दिन ना तो इलेक्ट्रिसिटी थी ना कुछ था, और इस तरह से मेरा जो cake था वो थोड़ा टेढ़ा हो गया था। और यहाँ आप रोज़ बनाने की बारी है, तो इस तरह का फ्लावर नेल चाहिए, सीज़र चाहिए, एक छोटा सा प्लेट चाहिए। कलर मैंने यहाँ ले लिया है, डब्बा थोड़ा सा मैं ढक्कन टाइट कर रही हूँ और आपको शो करने वाली हूँ कि फ्लावर को कैसे बना करके इसको फ्रीज करने से अच्छी तरह से ये सेट हो जाता है। फिर आपको वो उसमें cake के ऊपर प्लेस करने में आसानी होती है। तो इस तरह से जो चौड़ा वाला पार्ट है अपनी तरफ रखना है और जो पतला वाला पार्ट होता है वो बाहर की तरफ। और इस तरह सबसे पहले बड बना लेना है, फिर इसमें थ्री पेटल जाएगा जो बंद बंद दिखना चाहिए थोड़ा थोड़ा। उसके बाद थोड़ा सा हम लोग क्या करेंगे, नोज़ल को टेढ़ा करेंगे, अपने तरफ करेंगे और इस तरह से रोज़ हमारा हो जाएगा तैयार।
तो पहले हमने डाला था थ्री पेटल, फिर डाला फाइव पेटल, फिर डाला सेवन पेटल। तो इस तरह से हमारा रोज़ हो गया है तैयार। अब इसे रेड रोज़ बनाना है तो रेड पाउडर कलर मैं यूज़ कर रही हूँ। आपको जिस कलर का बनाना हो आप उस कलर का एडिबल पाउडर कलर यूज़ कर सकते हैं। अब इसे चमकाने की बारी है तो यहाँ सिल्वर स्प्रे से मैंने फुसफुस कर दिया और इस तरह की मुझे दो और बनानी है। तो ये था जो doll के हाथ में रहेगा और ये दो छोटा छोटा बनने जा रहा है, उससे थोड़ा सा साइज़ में छोटा, जिसे मैं पहले या दूसरे cake के ऊपर डेकोरेट करने वाली हूँ। तो दोस्तों, आपको अब तक तो थोड़ा सा तो फ्रूटफुल लगा ही होगा या नहीं लगा, इस वीडियो से रिलेटेड सारी कमेंट को आप मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। और मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि मेरी वीडियो आपके लिए फ्रूटफुल हो। तो अब पिंक वाले में मुझे डालना था रेड ग्लिटर, क्योंकि पिंक ग्लिटर तो था नहीं मेरे पास, और जो मुझे ऑर्डर था वो पिछली बार भी मैंने रेड ग्लिटर का ही इसमें इफ़ेक्ट डाला था और मुझे सेम ऑर्डर आज कंप्लीट करना था। अब बारी है इसे तीनों स्टेप को एक के ऊपर एक प्लेस करने की। तो बड़ी सावधानी से आपने देखा मैंने दो पैलेट नाइफ़ लिया, एक को ऊपर से डिप किया पैलेट नाइफ़ को cake में और दूसरे को उसे नीचे में लिया, उठाया पैलेट नाइफ से और झट से रख दिया बीचों बीच। इसके पहले आपको क्या करना है, जिस तरह से मैंने यहाँ स्ट्रॉ लिया है इसी तरह स्ट्रॉ आपको डिप कर लेना है ताकि आपके किसी भी cake का भार नीचे वाले cake के ऊपर ना पड़े और वो दबे नहीं। अब बारी है doll को ड्रेस पहनाने की। तो आज जिस गुड़िया का बर्थडे है उसका ड्रेस येलो था, तो मेरी गुड़िया भी पहनेगी येलो ड्रेस। और इस तरह से मैंने छोटा सा, मेरे पास एक नोज़ल था बहुत पुराना सा, उसे मैंने चिमटा लिया हथौड़े से और इस तरह से ये डिज़ाइन बना रही हूँ। तो आप अपनी पसंद का कोई भी डिज़ाइन अपनी doll को पहना सकते हैं। मैंने इस तरह से रफल निकाल लिया और मुझे लगा कि लेफ़्ट हैंड के पास अच्छा डिज़ाइन नहीं आया था तो मैंने फिर से ये इस तरह कर लिया। और अब पीछे से भी मुझे इसी तरह झालर झालर बना लेना है। तो दोस्तों, मैंने तो अपनी क्रिएटिविटी के अकॉर्डिंग, अपने कस्टमर के डिमांड के अकॉर्डिंग अपनी doll को कर लिया प्रिपेयर। आप कौन सा cake प्रिपेयर कर रहे हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करें। और यहाँ पर जिस कलर का ड्रेस है उसी कलर का मैं क्राउन पहनाने की कोशिश कर रही हूँ अपनी doll को। और इस तरह से अब इसको स्टिक कर दूँगी, डिप कर दूँगी cake के बीचों बीच। तो बीचों बीच डिप नहीं करना है क्योंकि थोड़ा सा स्पेस चाहिए हमें जो रोज़ हम doll के हाथों में देंगे, यानी लगे कि बर्थडे गर्ल को विश किया जा रहा है। तो इस तरह से ये यहाँ पर मैंने थोड़ा सा झालर और निकाल दिया ताकि फ्रॉक का इफ़ेक्ट अच्छा आए।
और फॉक की हेल्प से अब मैंने जो रोज़ को रखा था फ्रिज करके, अब इस तरह से उठा करके रख दिया। और यहाँ मेरी रोज़ हो गई थोड़ी आनाकानी करने के बाद सेट। तो और थोड़ा थोड़ा क्रीम मैंने आपको दिख रहा होगा कि पहले वाले cake के ऊपर रखा है येलो वाली क्रीम को, ताकि मुझे इस रोज़ को स्टिक करने में ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो। और मैंने दोनों रोज़ को यहाँ पर स्टिक कर लिया। अब आज जो मैं रोज़ की लीफ निकालने वाली हूँ किनारों में, वो येलो कलर की होगी। इससे पहले मैं बॉर्डर को तैयार कर रही हूँ स्मॉल स्टार नोज़ल के साथ। इस तरह से बारी बारी से तीनों लेयर में मैंने बॉर्डर डिज़ाइन दे दिया। और अब बची हुई येलो क्रीम को मैंने लीफ नोज़ल के साथ अलग पाइपिंग बैग में डाल लिया और इस तरह चारों बगल में लीफ निकाल रही हूँ। और आप देख सकते हैं कि कॉन्ट्रास्ट में कितना खूबसूरत लग रहा है ये रोज़। और जो बचा हुआ क्रीम है ऊपर भी मैंने इस तरह से स्टिक कर दिया, सॉरी लीफ बना लिया। और अब इसमें सिल्वर स्प्रे से फुसफुस कर दिया ताकि हमारी cake को एक शाइनी इफ़ेक्ट मिले। doll की ड्रेस को भी थोड़ा चमकाना था और थोड़ा बहुत सिल्वर बॉल है, ये एडिबल सिल्वर बॉल है, जिससे मैंने doll की फ्रॉक के साथ साथ पूरे cake में थोड़ा थोड़ा ऐसे डिप कर लिया किनारों में, ताकि ये देखने में और भी ज़्यादा खूबसूरत लगे। तो दोस्तों आज इस तरह से मैंने तो अपनी दो के जी eggless doll cake को थ्री फ्लेवर में तैयार कर लिया है। और आज की ये cake आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करें। मेरी वीडियो अगर पसंद आई हो तो सबसे पहले आई रिक्वेस्ट मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इसी तरह की आसान वाली doll cake डिज़ाइन के लिए बने रहिए मेरे channel Dreampuff Homebaker में। मिलती हूँ मैं अपने अगले वीडियो में एक नई cake के साथ। तब तक एंजॉय कीजिए। Bye bye.